वैसे तो गोवा अपने नाइट लाइफ और बीचेस के लिए फेमस है, लेकिन बियॉन्ड बीचेस गोवा के हिस्ट्री के बारे में अगर हम बात करें तो बहुत ही डार्क और दर्दनाक है। और आज मैं आपको लेकर आया हूँ गोवा के काफी पुराने मंदिर, श्री मंगेश मंदिर, जो प्रियोल पोंडा तालुका गोवा में मंगेशी गांव में लोकेटेड है। यह नागुशी के पास मर्दोल से एक किमी की दूरी पर, गोवा की राजधानी पणजी से 21 किमी दूर और मडगांव से 26 किमी दूरी पर लोकेटेड है। श्री मंगेशी सारस्वत ब्राह्मणों और अन्य गोत्रों के कुलदेव, परिवार देवता हैं। श्री कवले मठ के श्रीमद स्वामी जी श्री मंगेश संस्थान मंगेशी के आध्यात्मिक प्रमुख हैं। ये मंदिर गोवा के सबसे बड़े और सबसे अधिक बार देखे जाने वाले मंदिरों में से एक है। इस मंदिर के हिस्ट्री के बारे में मैं अगर आपको बताऊं तो इस मंदिर की उत्पत्ति कुशस्थली कोरटालिम में हुई थी, जो मोरमुगांव का एक गांव है जो पंद्रह में आक्रमणकारी पुर्तगालियों के हाथों में चला गया था। वर्ष 1560 में जब पुर्तगालियों ने मोरमुगांव तालुका में ईसाई धर्मांतरण शुरू किया तो कौंडिन्य गोत्र और वत्स गोत्र के सारस्वतों ने मंगेश लिंग को अघनाशिनी, ज्वारी, सांकोले नदी के तट पर कुशस्थली या कोरटालिम के मूल स्थल से अत्रुंजा तालुका के प्रियोल गांव के मंगेशी में अपने वर्तमान स्थान पर स्थानांतरित कर दिया, जो तब अंत्रुज महल पोंडा सैनान्ना के सोंडे के हिंदू राजाओं द्वारा शासित था, ताकि यह अधिक सुरक्षित हो सके। स्थानांतरण के समय से मंदिर का मराठों के शासनकाल के दौरान दो बार और फिर वर्ष 1890 में पुनर्निर्माण और जीर्णोद्धार किया गया है। अंतिम जीर्णोद्धार वर्ष 1973 में हुआ, जब मंदिर के सबसे ऊंचे गुंबद के ऊपर एक सुनहरा कलश, पवित्र बर्तन लगाया गया। मूल स्थल एक बहुत ही सरल संरचना थी और वर्तमान संरचना केवल मराठा शासन के तहत बनाई गई थी। इसे स्थानांतरित किए जाने के लगभग 150 साल बाद पेशवाओं ने अपने सरदार श्री रामचंद्र मल्हार सुखतंकर, जो श्री मंगेश के कट्टर अनुयायी थे, के सुझाव पर सत्रह में मंगेशी गांव को मंदिर को दान कर दिया। इसके निर्माण के कुछ ही वर्षों बाद यह क्षेत्र भी सत्रह में पुर्तगालियों के हाथों में चला गया, लेकिन अब तक पुर्तगालियों ने अपना प्रारंभिक धार्मिक उत्साह खो दिया था और मराठों द्वारा बार-बार पराजित किया गया था और अन्य धर्मों के प्रति काफी सहिष्णु हो गए थे और इसलिए ये संरचना अछूती रह गई। मंदिर परिसर की बात करूँ तो मंदिर की वास्तुकला में कई गुंबद, स्तंभ और कटघरे शामिल हैं। यहाँ एक प्रमुख नंदी बैल और एक सुंदर सात मंजिला दीपस्तंभ है जो सारस्वत वास्तुकला शैली में मंदिर परिसर के अंदर खड़ा है।
मंदिर में एक शानदार पानी की टंकी भी है, जिसे मंदिर का सबसे पुराना हिस्सा माना जाता है। सभागृह एक विशाल हॉल है जिसमें 500 से ज्यादा लोग बैठ सकते हैं। इसकी सजावट में 19वीं सदी के झूमर शामिल हैं। सभागृह का मध्य भाग गर्भगृह की ओर जाता है, जहां मंगेश की प्रतिमा प्रतिष्ठित है। मुख्य मंदिर भगवान मंगेश को समर्पित है, जो शिव के अवतार हैं। भगवान मंगेश की पूजा यहाँ शिवलिंग के रूप में की जाती है। किंवदंती के अनुसार शिव ने अपनी पत्नी पार्वती को डराने के लिए बाघ का रूप धारण किया था। बाघ को देखकर भयभीत पार्वती शिव की तलाश में निकल पड़ी और चिल्लाने लगी, त्राइमम गिरिशा, हे पर्वतों के स्वामी, मुझे बचाओ। शब्द सुनते ही शिव अपने सामान्य रूप में वापस आ गए। मम गिरिशा शब्द शिव से जुड़ गए और समय के साथ ये शब्द संक्षिप्त होकर मंगु इरिशा या मंगुएश हो गए। वह कई गौड़ सारस्वत ब्राह्मणों और सारस्वत ब्राह्मणों के कुल देवता हैं। अन्य देवताओं की बात करें तो वह इस परिसर में नंदकेश्वर, गजानन, भगवती और वत्स गोत्र के ग्राम पुरुष देव शर्मा जैसे देवताओं के मंदिर भी हैं। मुख्य भवन के पीछे के सहायक मंदिरों में मुल्केशवसर, वीरभद्र, सांतरी, लक्ष्मी नारायण, सूर्य नारायण, गरुड़ और काल भैरव जैसे देवता हैं। कहा जाता है कि मंगेश लिंग को ब्रह्मा ने भागीरथी नदी के तट पर मंगीरेश मोंगीर पर्वत पर प्रतिष्ठित किया था, जहां से सारस्वत ब्राह्मण इसे बिहार के त्रिहोत्रपुरी ले आए। वे लिंग को गोमांतक ले गए और जुआरी नदी के तट पर मोरमुगांव में बस गए, जिसे वर्तमान में कुशस्थली, आधुनिक कोर्टालिम कहा जाता है, और वहां अपना सबसे पवित्र मंदिर स्थापित किया। तो दोस्तों, ये था गोवा के एक बहुत ही खूबसूरत मंदिर श्री मंगेश मंदिर। उम्मीद है आपको वीडियो और जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक ज़रूर करना और शेयर करना अपने उन दोस्तों के साथ जिसके साथ आप गोवा ट्रिप का प्लान बना रहे हो। और आप गोवा आते हो तो इस जगह पर आना बिल्कुल भी मत भूलना। और ऐसे ही वीडियोस के लिए Traveller Boys को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।